इस विडियो को शुरू करने से पहले एक उप्योगी सूचना यदि आप विटिलीगो संबंधित उप्योगी इबुक्स फ्री में प्राप्ट करना चाहते हैं वो खृपया हमारी इमेल एड्रेस विटिलीगो.diary.gmail.com पर इमेल करें हमारा इमेल एड्रेस आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा आपको ये इबुक्स बिना शुर्ट के बिलकुल फ्री में आपकी इमेल एड्रेस पर भेज दी जाएंगी आएए अब आज का टॉपिक डिसकस करते है नए दिलली के श्री बुलबुल महता जी पिछले कई सालों से विटिलिगो ट्रीकमेंट की दवा फ्री में लोगों को दे रहे है बुलबुल महता जी एक डॉक्टर नहीं बलकि एक प्रॉपर्टी डीलर है जो दिलली के विकास पूरी इलाके में रहते है उनका कहना है कि उन्हें खुद विटिलीगो था और उनके गुरुजी द्वारा दी गई हर्बल मेडिसिन अर्थात देसी दवाई से उनका विटिलीगो ठीक हो गया है अब उनके गुरूजी के आशीरवात से यही दवा वो विटिलिगों वाले लोगों को देकर उनकी मदद कर रहे है बुलगुल महता जी का कहना है कि ये दवाई लोगों को देने के पीछे उनका समाज सेवा के अलावा दूसरा कोई उद्देश नहीं है इसलिए वो किसी तरह की कोई फीस भी नहीं लेते महता जी का कहना है कि ये कोई दवाई नहीं बलकि भगवान का प्रसाद ही है इसलिए जिस दिन भी मेडिसिन कैम्प लगता है तो सबसे पहले भगवान की पूजा होती है और उसके बाद प्रसाद के तौर पर ये दवाई सभी विटिलिगों वाले लोगों को दी जाती है महता जी के अनुसार यह एक देसी दवाई है जो नेचुरल चीजों से बनी है इसलिए इस दवाई के कोई साइड इफेक्ट नहीं है और इसे लंबे समय तक बिना किसी परेशानी के लिए जा सकता है हफते में दो दिन बुलबुल महता जी के घर पर फ्री मेडिसिन कैम्प लगाया जाता है जिसमें बड़ी संख्या में लोग ये दवाई लेने आते है बुलबुल महता जी की पत्नी और बच्चे भी इस समाज सेवा के कारे में उनका सहीयोग करते है महता जी का कहना है कि वो अपनी पूरी जिन्दगी ये दवाई फ्री में लोगों को देते रहेंगी और उनके इस दुनिया से जाने के बाद उनका परिवार इस नेक काम को आगे बढ़ाएगा इस देसी दवाई का फॉर्मूला या इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटिया है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है क्योंकि ये एक सीक्रेट रेसिपी है जो बुल-बुल महताजी सार्वजनिक नहीं करना चाहते ये दवाई सफेद पाउडर की फॉन में होती है जिसे पानी के साथ या ऐसे ही बिना पानी के लिए जा सकता है जहां तक ये सवाल है कि ट्रीटमेंट में कितना समय लगता है तो ये छे महीने से लेकर तीन साल तक हो सकता है दवाई कितनी जल्दी असर शुरू करती है ये काफी सारी बातों पर दिपेंड करती है जैसे कि विटिली गो कितना पुराना है और इस से पहले कितनी तरह की दवाईयां ली जा चुकी है जहां तक food restriction यानी खाने पीने में परहिस की बात है तो दूद से बनी सभी dairy products जैसे की दही, मक्षन, पनीर आदी नहीं खाना है साथ ही सभी प्रकार के fast food और junk food जैसे की पीजा, बर्गर, मोमोस, समोसा, पकोड़ा आदी नहीं खाने है अगर एक line में कहा जाए तो सभी तरहा के unhealthy foods जिन में मैदा, नमक, चीनी और तेल काफी ज्यादा होता है, वो नहीं खाना है ध्यान रहें कि इस छोटे से वीडियो में हमने बुलबुल मेहता जी के treatment के बारे में आपको main main points यानी की मुखे-मुखे बातों की जानकारी दी है लेकिन पूरी जानकारी और treatment के लिए आप बुलबुल मेहता जी के medical camp में जाकर उनसे दवाई ले और खान-पान के परहेस के बारे में भी अच्छे से समझे Free Medicine Camp हफते में दो दिन लगाया जाता है प्रतेक मंगलवार और शनिवार को Medicine Camp का समय सुभा 9 बजे से शाम 4 बजे तक का होता है एड्रेस और फोन नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे है यदि आप दिल्ली के बाहर से आ रहे हैं तो आप बस ट्रेन या फ्लाइट से दिल्ली पहुँचे और फिर टैक्सी या कैप से आगे जाए यदि आप दिल्ली से ही है तो आप लोकल मेट्रो ट्रेन से जनकपुरी इस्ट या तिलक नगर मेट्रो स्टेशन पर उतर कर आगे कैंप तक जाए बुलबुल महता जी के विटिलीगू ट्रीटमेंट से रिलेटेड कुछ जरूरी बाते पॉइंट नंबर एक अच्छे रिजल्ट्स के लिए आपको हर हफ़ते मेडिसिन कैंप में जाकर दवाई लेनी चाहिए यदि आप दिल्ली या आसपास के शहर से है तो हर हफ़ते दवाई लेने जाएं लेकिन अगर दिल्ली आपके शहर से काफी दूर है तो आप 15 दिन या एक महीने की दवाई एक साथ भी ले सकते है Point No.2 यदि आप विटिली को के ट्रीटमेंट के लिए कोई दवा आल्रेडी ले रहे है तो बुल-बुल महता जी की मेडिसिन लेने से पहले आपको हो ट्रीटमेंट बंद करना होगा पॉइंट नमबर 3 यदि आपने विटिलिगो ट्रीटमेंट के लिए काफी सारी अलग-अलग तरह की मेडिसिन ट्राय करी होंगी तो शायद बुल-बुल महता जी की दवाई का असर दिखने में थोड़ा समय ज्यादा लगेगा महता जी के अनुसार उनकी दवाई पहले ली गई दवाईयों का असर खत्म होने के बाद ही अपना असर दिखाना शुरू करेगी तो हो सकता है कि थोड़ा समय ज्यादा लग जाए आशा करते हैं कि दी गई जानकारी आपको उप्योगी लगी होगी विटिली को संबंधित सही जानकारी के लिए ठृपया हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस विडियो को लाइक और शेर करना भी ना भूले धन्यवाद